इस वीडियो में बात करेंगे Paytm Share के बारे में, जहां पे दो न्यूज़ निकल के आ रहा है, latest news निकल के आ रहा है। क्या न्यूज़ है उसके ऊपर हम डिटेल में बात करने वाले हैं वीडियो में। वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। और अभी के टाइम में दोस्तों अगर हम बात करें तो एक अच्छी खबर, मतलब कह सकते हो उतनी भी अच्छी नहीं है, बट कह सकते हो फिर भी अच्छी खबर है एक निकल के आ रही है। उसके बाद एक और कह सकते हो हमें चीज़ जो भी देखने को मिल रहा है। फिलहाल शुरुआत करते हैं इस वीडियो को, देख लेते हैं क्या हमें जो भी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और वीडियो को पूरा लास्ट तक आप देखते रहिए। एंड अभी तक आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर सकते हो, ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखेंगे 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड यानी पेटीएम के शेयर में अगर हम बात करेंगे तो पिछले ट्रेडिंग सेशन में 16 फेब को आप देखेंगे यहाँ पे लगभग आप देखेंगे 5% का अपर सर्किट लगते हुए नजर आया था हमें, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। हाफ डे के बाद मतलब कह सकते हो कि यहाँ पे अपर सर्किट लग गया और उसके पहले कह सकते हो थोड़ा वोलेटिलिटी रहा, थोड़ा सा तेज़ी में हमें नज़र आया। ऑलरेडी गैप डाउन ओपनिंग हुआ था बट क्लोजिंग हमें अपर सर्किट में देखने को मिला। वैसे ही काफ़ी बार हमें पेटीएम में देखने को मिल गया है पिछले कुछ दिनों में। काफ़ी बार ऐसा भी हुआ है कि ऊपर ओपन हुआ है और लोअर सर्किट में क्लोजिंग हुआ है। काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि नीचे ओपन हुआ है और अपर सर्किट में क्लोजिंग हुआ है। अभी के टाइम में कह सकते हो एक वोलेटिलिटी वाला जो माहौल है ना, काफ़ी ज़्यादा ज़ोरों शोरों से बना हुआ है Paytm Share में अगर हम बात करें यहाँ पे। और जब तक ये चीज़ें जो भी कह सकते हो आरबीआई का रेस्ट्रिक्शन जो भी लगाया गया पेटीएम के ऊपर, वो जब तक वो सभी चीज़ें ठीक नहीं हो जाती पूरी तरह से, तब तक Paytm Share में कोई दोस्तों अगर हम बात करें तो मेरा कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है अगर देखा जाए तो यहाँ पे, because एक बहुत बड़ा रिस्की कह सकते हो कि यहाँ पे होने वाला है इन्वेस्टमेंट अगर आप अभी, अभी इन्वेस्टमेंट करते हो तो। और यहाँ पे दोस्तों अभी पूरा मैटर क्लियर होगा, उसके बाद आप सोच सकते हो जो भी करना है। तब तक स्टॉक का प्राइस क्या होगा वो किसी को पता नहीं है। और यहाँ पे देख लेते हैं और भी कुछ इन्फॉर्मेशन। पिछले 5 दिन में स्टॉक की अगर हम बात करेंगे तो लगभग यहाँ पे आप देखेंगे, मतलब कह सकते हो आज के दिन मतलब 16 फरवरी को तो अपर सर्किट लगता हुआ दिखा ही हमें। और पिछले 5 दिन एक महीने में मतलब कह सकते हो कि जो भी हमें वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिला है स्टॉक में। पिछले एक महीने में स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है और भी मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लगातार स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रहा था और कहेंगे मतलब 600 के भी ऊपर ट्रेड करता हुआ स्टॉक एकदम से 300 के भी नीचे, मतलब कह सकते हो कि यहाँ पे 300 के आसपास में यहाँ पे आ गया। और वहीं पे अगर हम बात करेंगे और काफ़ी सारे टारगेट यहाँ पे निकल के आ रहे हैं पेटीएम को लेके कि आने वाले टाइम में हमें काफ़ी नीचे दिखने वाला है, मतलब कह सकते हो जो भी है काफ़ी सारे टारगेट हमें निकल के आ रहे हैं। तो फिलहाल वो सब हम मैंने पहले वीडियो में बताया हुआ है। और अभी के टाइम में अगर हम बात करेंगे क्या न्यूज़ निकल के आया लेटेस्ट यहाँ पे, उसके बारे में बात कर लेते हैं। अब आप यहीं पे आप देखेंगे जोमेटो का, जो कि जोमेटो और पेटीएम साथ साथ ही गिरे हुए थे नीचे। बट जोमेटो की अगर हम बात करेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे मतलब कह सकते हो जहाँ पे गिरा हुआ था वहाँ से लगभग डेढ़ सौ परसेंट के आसपास, डेढ़ सौ तो नहीं कहूँगा बट फिर भी अगर हम बात करें डेढ़ सौ परसेंट के आसपास सौ परसेंट से भी ऊपर का रिटर्न जो है दे चुका है।
मतलब कह सकते हो अभी तक जहाँ पे गिरा हुआ था वहाँ से, और लगातार अप साइड में जा ही रहा है बिकॉज क्वार्टर नंबर्स अच्छा दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें हमें अच्छी देखने को मिल रही है, तो लगातार हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ था सौ के नीचे, सौ के ऊपर भी, तो अभी अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल रहा है। लगातार न्यूज़ भी काफ़ी सारे निकल के आ रहे हैं। वहीं पे पेटीएम की अगर हम बात करेंगे तो उतना अच्छा रिजल्ट भी नहीं देखने को मिल रहा और सारी चीज़ें हमें माइनस माइनस, और देख सकते हो यहाँ पे क्या नतीजा है अभी के टाइम में। लगातार गिरावट भी देखने को मिल रहा था और अभी के टाइम में कह सकते हो एलिगेशन लगा, उसके बाद तो और भी करेक्शन हमें स्टॉक में देखने को मिल गया। अब बातें हम बाद में करेंगे, पहले देख लेते हैं यहाँ पे सभी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सबसे पहले तो अगर हम बात करेंगे रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में, रिसेंट परफॉर्मेंस क्या रहा स्टॉक का। सिक्सटीन फरवरी को कह सकते हो कि कितना क्वांटिटी ट्रेड होते हुए हमें दिखा, मतलब जो भी अगर हम बात करें यहाँ पे ऑलरेडी सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। अगर देखा जाए यहाँ पे एन एस सी के वेबसाइट्स पे, जहाँ पे मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाता हूँ एक एक करके जो भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बाकी हम न्यूज़ पे चलेंगे, उसके बाद न्यूज़ देखेंगे आखिर न्यूज़ दो क्या निकल के आ रहा है। बात करेंगे और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में। आप देखेंगे मतलब मार्केट क्लोज होने के बाद भी दो लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ इकहत्तर क्वान्टिटी बाई साइड में एमओ ऑर्डर यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये काफ़ी बड़ी बात है दोस्तों नज़र आ रहा है। और वहीं पे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर आप कोई भी एक्टिविटी करना चाहते हो इस स्टॉक में, तो इतना ऑर्डर बाई साइड में एमओ ऑर्डर लगा हुआ है, तो कहीं ना कहीं मतलब पंद्रह मिनट आप पहले एनालाइज कीजिए स्टॉक को, उसके बाद देखिए मतलब मार्केट खुलने के बाद, बिकॉज पंद्रह मिनट बीस मिनट के अंदर वो जो होना होता है कोई बड़ा एकदम से वॉलेटिलिटी हो जाता है, उसके बाद स्टॉक जो है स्टेबल कंडीशन में नज़र आता है, थोड़ा थोड़ा कह सकते हो जो हमें दिखता है। डिलीवरी पोजीशन की अगर हम बात करेंगे सिक्सटीन फरवरी को आप देखेंगे यहाँ पे डिलीवरी क्वांटिटी कितना हमें देखने को मिला। सबसे पहले क्वांटिटी ट्रेड कितना हुआ, एक करोड़ इक्यानवे lakh, one crore ninety one lakh thirteen thousand seven hundred and ninety three quantity trade हुआ, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी कितना हमें देखने को मिला eighty six lakh sixty three thousand three hundred and ninety five, छियासी लाख तिरसठ हज़ार तीन सौ पंचानवे क्वांटिटी डिलीवरेबल क्वांटिटी है, जो कि percentage of deliverable quantity to traded quantity आप देखेंगे forty five point double three percent. और भी कुछ चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे कि हमें नजर आ रहा है। न्यूज़ के ऊपर हम चलेंगे तो न्यूज़ क्या निकल के आ रहा है, Paytm shift back end payment settlement to Axis Bank from Paytm payment bank. जैसे कि आपको पता है कि जो डेट यहाँ पे दिया गया है उसके बाद दोस्तों पेटीएम का पेमेंट बैंक जो है यहाँ पे बंद होने वाला है, और उसके बाद दोस्तों कह सकते हो सेटलमेंट के लिए कोई पेटीएम के पास ऐसा कुछ बैंक है नहीं, तो कह सकते हो कि एक्सिस बैंक के साथ कह सकते हो यहाँ पे ये सेटलमेंट्स के लिए कुछ यहाँ पे न्यूज़ जो है निकल के आ रहा है। पेटीएम ने बात किया हुआ जो भी आप देखेंगे यहाँ पे, इसके बारे में भी डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद उसके पहले एक, एक और न्यूज़ निकल के आ रहा है उसके बारे में मैं आपको बता दूँ। RBI grants Paytm payment bank extension until March fifteen to stop deposits. तो डेट को जो है बढ़ा दिया गया है, उनतीस फरवरी को डेट था बट इसको फिफ्टीन कर दिया गया है, यानी पंद्रह मार्च कर दिया गया है।
आप देखेंगे यहाँ पे तो अभी के टाइम में कह सकते हो एक खुशखबरी की तरह ही नज़र है, बट कह सकते हो उतनी बड़ी नहीं है, एकदम से कह सकते हो एलिगेशन हटा नहीं है, बट डेट को थोड़ा एक्सटेंड किया गया है, तो उसकी वजह से थोड़ा पेटीएम को अपने आप को सही साबित करने का एक और कह सकते हो 15 दिन और टाइम हमें यहाँ पे मिलते हुए दिख रहा है। और बाकी आपका क्या कहना है इसके ऊपर नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जो भी आप देखेंगे यहाँ पे अभी के टाइम में द आरबीआई ऑन फ्राइडे आप देखेंगे यहाँ पे give 15 days more till March 2024 to payments Paytm Payments Bank Limited PPBL to stop deposits, credit transaction और top-ups in any customers account, wallet and FASTag keeping view and interest customers including merchants. भी आप देखेंगे यहाँ पे सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और as per January 31 order the central bank PPBL was asked to further stop the deposit और देखेंगे क्रेडिट ट्रांजैक्शंस और जो भी आप देखेंगे जो भी हमें देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ न्यूज़ निकल के आ रहा है, 15 दिन और बढ़ा दिया गया है डेट को। तो ये कह सकते हो कि पेटीएम के लिए खुशखबरी का मतलब कह सकते हो संकेत है। और अभी के टाइम में अगर हम बात करेंगे तो ये दूसरा न्यूज़ क्या था जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया पहले ही, एक्सिस बैंक के साथ कह सकते हो सेटलमेंट के लिए कुछ बातें यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। और इसको भी आप डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हो जो भी निकल के आ रहा है। 197 communication OCL which runs Paytm has shifted its nodal accounts और देखेंगे escrow accounts to private sector lender Axis Bank, the company said in a filing to the BSE. आप देखेंगे यहाँ पे तो बीएसई फाइलिंग में कंपनी ने यहाँ पे जो भी कहा इसके बारे में। और this will ensure the that merchant who accept digital payment through Paytm will देखेंगे यहाँ पे be able to continue doing. The Reserve Bank of India ask Paytm to close all its nodal accounts with Paytm Payments Bank latest by February 29। तो इसको बढ़ा के कह सकते हो 15 मार्च कर दिया गया है, जो कि आपको पता है, मैंने आपको बताया है। बाकी आज की इस वीडियो में कुछ यही है। आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। आपका क्या कहना है इन दोनों न्यूज़ के बारे में और आपने कितने के प्राइस पे बाइंग या फिर जो भी किया है नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। अब सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद ही दोस्तों कोई डिसीजन यहाँ पे लेना अच्छा रहेगा मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर देखा जाए तो, बिकॉज अब यहाँ पे मार्च केवल मैं कह सकता हूँ कि डेट को बढ़ाया गया है, ये नहीं कि एलिगेशन हटाया गया है, केवल डेट को बढ़ाया गया है। तो अगर सारी मैटर क्लियर होते हुए नजर आते हैं तो उस टाइम पे आप सोच सकते हो बाई सेल या फिर जो भी आप करे मतलब करने का मन हो, बट उसके पहले क्या हो सकता है उस किसी को नहीं पता है। चलिए आज के लिए कुछ इतना ही। जो भी करना है अपने रिस्क में, वीडियो में कोई बाई सेल या फिर होल्ड की सलाह नहीं है, वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। मिलते हैं किस दूसरे वीडियो में। This video is only for education purpose. कोई भी इन्वेस्टमेंट करना हो तो अपने रिस्क पे कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइस से एडवाइस लीजिए, उसके बाद सोचिए आपको क्या करना है, अदरवाइज इग्नोर इट।